व्हाट्सअप एवरीवन, कैसे हो आप सब? So I hope you all are fine. तो हम लोग अपने चैप्टर Time And Work पे थे एंड उसके LOD 1 के क्वेश्चंस कर रहे थे। सो टिल नाउ हम 21 तक ऑलरेडी कर चुके हैं। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं from question number 22। So let's read. A and B undertake to do a piece of work for 1000 rupees. A can do it in 10 days and B can do it in 20 days. With the help of C, they finish it in 5 days. How much should C be paid for his contribution? Okay, तो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोला है, A and B undertake to do a piece of work in 1000 rupees. So 1000 rupees में उन्होंने एक काम को एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। अब उस काम की अगर बात की जाए तो ए अगर अकेला करेगा काम तो उसे 10 दिन लगते हैं काम करने में। सो ए को कितना टाइम लगता है, 10 days का, अगर वो अकेले करता है। बी को कितना टाइम लगता है, B can do it in 20 days. So B अगर अकेला काम करेगा तो वो 20 दिन में काम को कंप्लीट कर लेता है। अब सी का हमें काम नहीं दे रखा, लेकिन ये बोला है with the help of C they finish it in 5 days. मतलब सी का हमें पता नहीं है, लेकिन A plus B plus C तीनों अगर साथ में मिलके काम करेंगे तो कितने दिन में कंप्लीट कर लेंगे, 5 days में, ठीक है। हमें ये इन्फॉर्मेशन गिवन है एंड हमें निकालना क्या है, how much should C be paid for his contribution. C को कितना पे करना चाहिए, तो वो कैसे डिसाइड होता है कि सी को हम कितना पे करें, बी को कितना पे करें और ए को कितना पे करें। वो उनके काम पे डिसाइड होता है। जो जितना काम करेगा उसे उतना पेमेंट मिलेगी, जो जितना कम काम करेगा उसे उतनी कम पेमेंट मिलेगी। सो ये वर्क डन के रेशियो के बेसिस पे होता है कि work done of A is to work done of B is to work done of C. ये जो रेशियो आएगा उसी के बेसिस पे हम पैसा बांट देंगे। अब क्योंकि यहाँ पर ये नहीं गिवन है कि ए ने बी से ज़्यादा दिन काम किया या सी ने ए से ज़्यादा दिन काम किया and so and so forth, ये सब इन्फॉर्मेशन नहीं गिवन है। इसका मतलब सबने, अ, इक्वल डेज तक तो काम किया है ना। तो इस सिचुएशन में हमें पूरा वर्क डन निकालने की ज़रूरत ही नहीं है। हम सिर्फ उनकी एफिशिएंसी का रेशियो से भी हम, अ, उनके पेमेंट को निकाल सकते हैं। क्योंकि देखो वर्क डन होता क्या है, वर्क डन होता है रेट इनटू टाइम, करेक्ट। अब ए का rate into time is to B का rate into time is to C का रेट इनटू टाइम। अब इसमें जब टाइम सेम है, सबने इक्वल दिन काम किया तो रेट ही तो आ गया, rate is to rate is to rate, correct. तो हम ऐसे भी रेशियो को निकाल सकते हैं, उनका एफिशिएंसी का हमें रेशियो चाहिए बस। तो एफिशिएंसी का रेशियो कैसे निकलता है, हमें पहले एफिशिएंसी निकालनी पड़ेगी और उसके लिए मुझे टोटल वर्क डन को एस्यूम करना पड़ेगा। तो अभी तक हमें इतनी इन्फॉर्मेशन गिवन है कि वो 10 दिन में काम कंप्लीट कर लेता है, बी 20 days में काम कंप्लीट कर लेता है एंड तीनों मिलके 5 दिन में काम को कंप्लीट कर लेते हैं। तो मैं मान लेता हूँ कि जो पूरा काम था वो 20 यूनिट्स का था, कुछ भी मान सकते हो, मैंने इनका एलसीएम मान लिया, 20 यूनिट्स का टोटल काम था।
अब ए जो है ये 20 यूनिट का काम 10 दिन में निपटा देता है, तो उसकी एफिशिएंसी कितनी हुई, मतलब एक दिन में वो कितना काम कर लेगा, ट्वेंटी अपॉन टेन, मतलब 2 यूनिट वो एक दिन में बना लेता है। ठीक है, ये हो गई ए की एफिशिएंसी। अब बी की एफिशिएंसी कितनी हो गई भाई, 20 यूनिट का काम वो 20 दिन में कर रहा है, तो मतलब एक दिन में एक यूनिट बना रहा है, twenty upon twenty, correct. C का मुझे पता नहीं, लेकिन मुझे ए, बी और सी तीनों का पता है कि तीनों मिलके कितना यूनिट बना लेते हैं। 5 डेज़ में वो 20 यूनिट्स बना लेते हैं, तो एक दिन में ट्वेंटी अपॉन फाइव मतलब 4 यूनिट्स बना लेते हैं। अब ध्यान से देखो, यहाँ एक दिन की बात की गई है। एक दिन में ए 2 यूनिट बना लेता है, बी 1 यूनिट बना लेता है, और ए और बी साथ में काम करें तो कितने यूनिट बना लेंगे, 2 प्लस एक, 3 यूनिट बना लेंगे। लेकिन ए बी सी तीनों काम करें तो 4 यूनिट बना लेंगे। इसका मतलब सी ने कितना और कंट्रीब्यूट किया भाई, एक यूनिट का ही तो कंट्रीब्यूट किया, तभी तो देखो two plus one plus one equals to four आया। ए ने 2 यूनिट बनाए, बी ने 1, सी ने 1, तो टोटल तीनों मिला के 4 यूनिट बना लेते हैं एक दिन में। तो इससे मुझे सी की एफिशिएंसी पता चल गई। बस यही रेशियो है हमारा, two is to one is to one, that's it. अब इसी के बेसिस पे पेमेंट होगी, जो जितना ज़्यादा काम करता है वो उसे उतनी ही पेमेंट मिलेगी। तो सी को कितनी पेमेंट मिलेगी, 1 upon total is two plus one three, three plus one four, one upon four of कितने रुपए, टोटल प्रोजेक्ट था 1000 रुपये का। That's it. So 4 times 250 is your answer. Therefore option number B. Now question number 23. Arun and Vinay together can do a piece of work in 7 days. If Arun does twice as much work as Vinay in a given time, how long will Arun alone take to do the work? Okay, तो यहाँ पे बोला है Arun and Vinay together can do a piece of work in 7 days. अब यहाँ पे टाइम हमें बताया गया है, Arun एंड Vinay अगर साथ में काम करते हैं तो 7 दिन में पूरे काम को कंप्लीट कर लेते हैं। If Arun does twice as much work as Vinay in a given time, मतलब एक पर्टिकुलर टाइम में Arun जो है वो दुगना काम कर लेता है वी से। मतलब यहाँ पर एफिशिएंसी का बताया हुआ है कि Arun की जो एफिशिएंसी है ना वो दुगनी है वी से। ठीक है, यहाँ पे मैं एफिशिएंसी का लिख देता हूँ, ये हमें एफिशिएंसी का इक्वेशन दे रखी है। अब क्वेश्चन में बोला है how long will Arun alone take to do the work, Arun अकेले कितने दिन में काम कर लेगा, तो उसके लिए हम इनकी एफिशिएंसी निकालते हैं। ठीक है, मैं मान लेता हूँ कि जो टोटल वर्क डन था, सारा जो काम था वो 7 यूनिट्स का था। ठीक है, अब Arun का मुझे पता नहीं, Vinay का मुझे पता नहीं, तो मैं क्या करता हूँ, Vinay का मैं मान लेता हूँ वो एक्स यूनिट्स एक दिन में बनाता है। तो अजय कितने बनाता है, सॉरी Arun, Arun बनाता है टू एक्स, क्योंकि डबल है उसकी एफिशिएंसी। अगर Vinay एक्स बनाएगा तो वो उसका दुगना बनाएगा two x units per day.
अब Arun and Vinay together कितना बनाएंगे? Two x plus x, three x units बनाएंगे, करेक्ट। लेकिन यहाँ पे उसकी इन्फॉर्मेशन भी दे रखी है कि Arun एंड Vinay सात दिन में सात यूनिट बना लेते हैं, तो एक दिन में वो कितना बनाते हैं? सेवन अपॉन सेवन, मतलब वन यूनिट पर डे बना लेते हैं। अब ये थ्री एक्स जो है वो वन के इक्वल हो गया, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? वन अपॉन थ्री। अब हमसे पूछा कितना है, how long will Arun alone take to do the work. Arun अकेले कितने दिन लेगा काम को कंप्लीट करने के लिए? तो टाइम हमें पूछा है, तो पहले Arun का रेट निकालते हैं। Arun का रेट कितना हो गया? टू अपॉन थ्री। कैसे? क्योंकि Arun है टू इंटू एक्स, मतलब two into one upon three, मतलब two upon three. So two upon three unit per day Arun बनाता है, ठीक है। एंड टोटल वर्क जो है वो है सेवन यूनिट्स का। अब बताओ उसे टाइम कितना लगेगा? टाइम क्या होता है? टोटल वर्क अपॉन रेट, ठीक है। तो ये थ्री ऊपर चला जाएगा, twenty one upon two, and हमें डेसिमल में निकालना है, तो ये कितना आ जाएगा? Ten point five days is your answer, option number B. Now question number twenty four, Subhash can copy fifty pages in ten hours. Subhash and Prakash together can copy 300 pages in 40 hours. In how much time can Prakash copy 30 pages? Okay, तो ध्यान से देखो तो यहाँ पे इनकी एफिशिएंसी दे रखी है। जैसे हम Subhash की बात करें, Subhash के बारे में क्या बोला है? Subhash can copy 50 pages in 10 hours. तो वो 10 घंटे में कितने पेजेस कॉपी कर लेता है? 50 पेजेस, करेक्ट। तो वो एक घंटे में कितने कर लेगा? भाई 10 घंटे में 50, तो एक घंटे में 5, है ना, 50 अपॉन टेन करा, सो एक घंटे में वो 5 पेजेस को कॉपी कर लेगा। तो देयरफॉर Subhash की एफिशिएंसी कितनी आई? भाई 5 पेजेस पर आवर की उसकी एफिशिएंसी है, इसी को तो एफिशिएंसी बोलते हैं, करेक्ट। अब वो बोल रहा है Subhash and Prakash together can copy 300 pages in 40 hours. अब Subhash एंड कौन सा? Prakash, यहाँ पर दोनों के बारे में दे रखा है। दोनों अगर साथ में काम करें तो 40 आवर्स में कितना कर लेते हैं? 40 आवर्स में वो 300 पेजेस को बना लेते हैं। ऑलराइट, तो भाई वो एक घंटे में कितना बनाएंगे? 300 अपॉन 40, ये आ जाएगा आपका 7.5 पेजेस पर आवर, है ना। सो एस प्लस पी की एफिशिएंसी कितनी हो गई? 7.5 पेजेस पर आवर। अब ध्यान से देखो इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 को, तो एस जो है वो एक घंटे में 5 पन्नों को कॉपी कर लेता है। अब एस अपने साथ साथ पी को भी ले आया, तो दोनों मिलके एक घंटे के अंदर 7.5 पेजेस को कॉपी कर लेते हैं। तो भाई पी ने कितना एक्स्ट्रा किया उसका काम? भाई 7.5 माइनस फाइव, ढाई पन्ने ही उसने एक्स्ट्रा बनाए। सो हमें इससे पी की भी एफिशिएंसी मिल गई, कितनी? 2.5 पेजेस पर आवर की पी की एफिशिएंसी है।
है ना? सिंपल कैलकुलेशन है। भाई Prakash का एक घंटे का काम एंड Subhash का एक घंटे का काम मिला के दोनों का हुआ two point five plus five equals to seven point five, correct. तो इससे मुझे Prakash की एफिशिएंसी मिल गई। अब हमसे पूछा गया है in how much time can Prakash copy thirty pages. Okay, so भाई टू पॉइंट फाइव pages जो है वो तो Prakash कर लेता है एक घंटे में। अब क्वेश्चन पूछ रहा है भाई थर्टी pages कितनी देर में करेगा? बस यूनिटरी मेथड लगा लो भाई, टू पॉइंट फाइव एक घंटे में तो थर्टी pages कितने में? One upon two point five into thirty. Simple. So point उठाया, जीरो आया, five times five, five times sixty and five times twelve. Therefore उसे बारह घंटे लगते हैं थर्टी pages को कॉपी करने में। Therefore option number B is your answer. So that is it for the video. I hope आपके समझ में आया होगा। कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। एंड अगर वीडियो अच्छी लगी so do not forget to like, share and subscribe to our channel. And thank you so much for watching.